ये तो अच्छा क्वेश्चन है आशीष बाबू, सोचो परिधि जी। डबल एक्सपोनेंशियल ई की पावर माइनस एक्स माइनस थीटा को y, x belongs to R. Which of the following statements is are true? MLE निकालो भाई, इसका क्या आएगा बताओ। अरे मॉड लगा है, क्या दिक्कत है इसमें? सैंपल साइज 4 है, X one less two, X three, S three less than four हो गया। मुझे लग रहा है ए आंसर करेक्ट होगा और सी करेक्ट होगा, सफिशिएंट बी भी करेक्ट होगा। होल सैंपल तो हमेशा सफिशिएंट होता है। ए अगर ऑर्डर स्टैट्स निकालोगे इसका मिड पॉइंट पे तो आ ही सकता है मीन, क्योंकि सिमेट्रिक कर्व है ना बेटा, तो we can estimate the curve. ऐसे है ना कर्व, है ना बेटा, तो half x minus less than theta है, तो लेस देन होगा तो प्लस हो जाएगा, ये ये थीटा हो गया, तो we estimate the parameter at mean of this. तो मीन क्या है इसका, X two plus X three by two, A भी करेक्ट है इसका। मैंने ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया, सिंपली कर दिया ऐसे ही, आप भी कर सकते हो ऐसे बेटा। This curve is symmetric about what, theta ना, तो मीन क्या है इसका, थीटा, ठीक है। तो होल सैंपल हमेशा सफिशिएंट होता है। ये भी सी करेक्ट चेक कर लो, ठीक है कि नहीं है। C one by four X two plus X three, X two plus X three, theta theta plus one. तो थीटा क्या है आपका estimate, X two plus X three by two into X two plus X three by two plus one. Solve करो इसको जरा, तो X two plus X three one by four, तो X two plus X three plus two आ रहा है ना ये आंसर। अच्छा ये क्यों करेक्ट नहीं है, कोई बच्चा बता सकता है मुझे? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा चेंज करो यार। कंप्लीट सेट बेटा, जब भी कंप्लीट पूछा है पहले सफिशिएंट ढूंढोगे ना, सफिशिएंट बताओ ये क्यों सफिशिएंट नहीं है।
सही की पावर।
चारों क्या बेटा पहले बताओ, आप जब भी सफिशिएंसी की बात करते थे x one x two whole sample x three सब सफिशिएंट होता था कि नहीं होता था? फिर आप बोलते थे सर समेशन एक्स आई भी सफिशिएंट है, x one plus x two plus x three plus x four भी क्या है? फिर मैं बोलता था x one comma x two plus x three plus x four भी सफिशिएंट होगा ना, मैं बोलता था कि नहीं बोलता था? मैं बोलता था x one plus x two comma x three plus x four comma ये भी सफिशिएंट है कि नहीं है? अरे बोलो, तो जो चीज यहाँ है वो यहाँ नहीं होनी चाहिए ना, ये इंडिपेंडेंट नहीं है दोनों, वन टू कॉमन है दोनों में, है कि नहीं है? ये सबसे इंपॉर्टेंट बात थी, इसका क्वेश्चन से तो कोई लेना देना था ही नहीं इसका, बिकॉज समझे कि नहीं बेटा, यहाँ भी एक्स वन एक्स टू आ रहा है, यहाँ भी क्या आ रहा है एक्स वन, और बेटा प्रोडक्ट एक्स आई सफिशिएंट होता है, I agree with you, product X I क्या होता है, सफिशिएंट होता है, लेकिन ये प्रोडक्ट एक्स आई तो है पर रिपीट हो रहे हैं चीजें, तो इंडिपेंडेंट नहीं है। क्या नहीं है बेटा ये दोनों? हाँ बेटा, तो इसलिए सफिशिएंट नहीं है, तो कंप्लीट की बात कहाँ से आई?
दोबारा बता दो
मीन निकाल दिया मैंने तो यार, ऐसे ही मीन पे एस्टिमेट कर दिया, सैंपल के मीन पे, मेथड ऑफ मोमेंट से करके देखना। हाँ बेटा, कंप्लीटनेस कैसे आ जाएगी ऐसे बिना सफिशिएंसी के? सफिशिएंसी है उसके बाद कंप्लीटनेस चेक करते हो, हो भी सकती है कंप्लीटनेस और नहीं भी हो सकती, पर पहले तो सफिशिएंसी कंडीशन है ना।
Mod x minus theta greater than zero रहेगा, ये हम अज्यूम कर सकते हैं।
हाँ? कैसे बेटा, मॉड एक्स माइनस थीटा नेगेटिव भी होगा और पॉजिटिव होगा?
हाँ, ये मतलब ये अपने बार मॉड एक्स माइनस थीटा तो ग्रेटर देन जीरो ही रहेगा, ये मान सकते हैं।
हाँ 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 हाँ, अच्छा
तो अगर उसको सॉल्व करेंगे तो एक्स मिनिमम ऑफ
तो मीडियन ले ले यार, तो एक्स मिनिमम कैसे होगा? मीन मीडियन मॉड सब इसका क्या है बताओ?
मिनिमम एक्स वन आ गया मेरा।
मीन मीडियन मॉड सब क्या है इसका? अरे अरे किसके सिमेट्रिक है बेटा ये? थीटा के। इसका मीन भी थीटा है, मीडियन भी थीटा है, मॉड भी क्या है? नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का मीन मीडियन मॉड क्या है? म्यू। तो एस्टिमेट करते हैं तो मीन पे करते हैं ना estimate, mu cap is equal to x bar आता है ना, है ना बेटा? तो best reason I have given, this is curve is symmetric about theta, so it's mean median mode. तो मैंने we have estimated the parameter, the median और the mean, whatever you want to से, तो x two plus x three by half आ गया। ये तो इसका थीटा कैप आ ही गया है बेटा। एमएलई बहुत सारे होते हैं, क्या ये भी एमएलई है? तो ये भी तो एमएलई है ना बेटा, उसको ही तो यूज किया है।
सर यूनिक ही
हाँ हाँ, इस केस में तो क्योंकि सिमेट्रिक है बिल्कुल एकदम कर्व, ठीक है, जितना उसके बड़ा है उतना ही उससे छोटा है। आप लॉग लाइक्लीहुड सब करके देख सकते हो, चाहो तो आप summation mod x I theta आ जाएगा आपका, करके बताता हूँ यार, मेरे को करना ही पड़ेगा। है बेटा, You are not able to digest it, so let's do it. So one by e की power minus summation mod x i minus theta. अब ठीक है बेटा, लॉग लाइकलीहुड तो minus summation mod x i minus theta करो ना, तो मॉड है तो we have to take the values i one to n.
डेरिवेटिव करेंगे तो कुछ आएगा।
सीधा डेरिवेटिव, तो डेरिवेटिव कैसे करेगा? ये तो एमएलई तो फेल हो गया ना, ये तो
तो सर ये तो हम मानेंगे कि mod x minus theta is greater than zero.
जीरो से बड़ा ले ले, दो फंक्शन ये हो गया ना, ले, अरे ऐसे ही होगा बेटा, half x minus theta is greater than zero, x minus theta is,
हाँ तो एक बार तो ऐसे नहीं, minus x minus theta,
ओ बेटा एक्स माइनस थीटा लोगे ना, मॉड के अंदर तो एक्स माइनस थीटा है ना, एक्स माइनस थीटा जीरो से बड़ा है तो ई की power minus x minus theta आ गया, नेगेटिव है, ई की power plus x minus theta आ गया, खत्म बात। तो ये किसके सिमेट्रिक है? थीटा के है ना, तो ये x is greater than theta है, ये एक्स इज, मैं भी क्या बोल रहा था पहले,
x one और एक्स टू।
तो सैंपल में कोई पॉजिटिव वैल्यू है वैसे तेरे पास? आजा चल, एक तरीका और बेस्ट तरीका, ये तो सैंपल नहीं दिया हुआ इसने बच्चों, काम की बात, सैंपल की मान लो सारी वैल्यू वन टू थ्री फाइव है, जीरो से बड़ी है, तो सारी सैंपल की वैल्यू किस कैटेगरी में आएगी? ऊपर वाली में आएगी, तब आप एक्स वन बोल सकते हैं। सर, सारी सैंपल की वैल्यू नेगेटिव आती तब आप एक्स वन बोल सकते थे। तो सिमेट्रिक होती तो मतलब मिक्स आती तो आपको फिर करना पड़ता ना, जैसे मैंने किया अभी। अब समझ में आई बात आपको कि नहीं आई? तो सैंपल की वैल्यू पे भी काफी कुछ डिपेंड करता है इस क्वेश्चन के अंदर, पर यहाँ दी नहीं हुई, तो we because the curve is symmetric about theta, mean median mod सब थीटा है, तो the best choice is the median, mid point पे एस्टिमेट कर दिया जी हमने। बेटा लॉजिकली भी तो सोचो ना आप सैंपल को, बहुत अच्छा क्वेश्चन डन है ना यहाँ तक।